हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल नए तरह की मिठाई। देखने में आपको besan ke laddu लग रहे होंगे, पर ये बिल्कुल अलग तरह की मिठाई है। इसमें ना तो सूजी, ना बेसन, ना चावल का आटा, ना गेहूँ का आटा, ना मैदा, ना मिल्क पाउडर, ना कंडेंस मिल्क, कुछ भी यूज़ होने वाला नहीं है। और साथ ही हम गैस भी नहीं जलाएंगे इसे बनाने के लिए। और ये मिठाई देखने में जितनी सुंदर है उससे कहीं ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। सिर्फ दस मिनट में तैयार हो जाती है। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। और आज मैं फिर से एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लाई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी।
तो यहाँ पे मैंने ले ली है आधा कप चीनी, करीब सौ ग्राम चीनी है ये। इसे हमें मिक्सी में पीसना है, इसका पाउडर तैयार करना है। आप चाहे तो खांड या फिर बूरा भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है ये भुना हुआ चना, जो कि ढाई सौ ग्राम है। आपको पच्चीस तीस रुपये का आराम से मिल जाएगा, बहुत ही सस्ती मिठाई है। तो यहाँ पे मैं इस भुने हुए चने को पीस लेती हूँ, इसे एकदम बारीक कर लूँगी, इसका पाउडर तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने इसका एकदम बारीक पाउडर तैयार कर लिया है। आप इसकी जगह चने का सत्तू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसमें कोई भी मोटे टुकड़े ना रहें, इसलिए मैं इसे छान लेती हूँ, क्योंकि हमें एकदम बारीक पाउडर चाहिए। इससे क्या होगा, इससे जो मोटे-मोटे इसमें अगर टुकड़े रह गए हैं तो वो बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे छान लिया है और आपको दिखाती हूँ किस तरह के पार्टिकल्स निकलते हैं, किस तरह के टुकड़े। कई बार छिलका वगैरह होता है चने में तो वो सब निकल जाता है इस तरीके से छानने से। ये देखिए, तो हमें एकदम जो मिठाई मिलती है बहुत ही अच्छी टेक्सचर वाली मिलती है, एकदम स्मूथ। तो ये हमने छान लिया है। अब मैं इसके अंदर ये पिसी हुई चीनी मिला दूंगी। आप इसकी जगह बूरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे जो ये मिठाई है उसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अगर आपको मीठा कम लगे तो आप ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो ये वैसे परफेक्ट है इतनी क्वांटिटी। तो इसे मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। अब इसके अंदर मैं ये ड्राई फ्रूट्स मिला रही हूँ। यहाँ पे मैंने बादाम और काजू ले लिए हैं थोड़े से, जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया था, दो टेबलस्पून के करीब। इससे बहुत ही अच्छा क्रंची टेस्ट आएगा। अब इसमें मैं एक एक टेबलस्पून करके घी मिलाऊंगी, देसी घी है ये। आप डालडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर आपको कोई भी तेल नहीं लेना है, फिर अच्छा टेस्ट नहीं आएगा।
और इसे मैं मिक्स करती जाऊंगी। ऐसा करने से क्या होगा, एक एक चम्मच डालने से घी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होगा, हमें परफेक्ट पता रहेगा कि हमें कितना घी डालना है। तो मैं एक एक चम्मच करके आपके सामने मिलाती जाऊंगी। एक साथ कई बार हम ज़्यादा डाल देते हैं तो घी ज़्यादा हो जाता है और हम नहीं चाहते कि घी इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा हो। तो यहाँ पे दो टेबलस्पून मैं फ़िलहाल डाल चुकी हूँ और थोड़ा-थोड़ा करके मैं इसमें डालूँगी ताकि आपको मैं बता सकूँ कि मैंने इसमें कितना घी डाला है। तो आपका हो सकता है थोड़ा कम या ज़्यादा भी लग जाए, तो आपको इतना घी डालना है जिससे कि आराम से इसके लड्डू बन जाएं, या फिर कोई और शेप की मिठाई आप बनाना चाहते हैं तो वो भी बन जाए। तो बस बाइंड हो जाए अच्छे से, इतना ही घी मिलाना है। तो इस तरह से एक एक टेबलस्पून करके मैं मिलाती जाऊंगी, आपको बताऊंगी मैंने कितना मिलाया है। तो अभी ये काफ़ी ड्राई है, ये देखिए मैं इसे बाइंड कर रही हूँ तो ये टूट जाएगा, ये बिल्कुल अच्छे से नहीं बंध रहा है। तो एकदम परफेक्ट बाइंड होना चाहिए जब हम कोई मिठाई बनाएं या लड्डू बनाएं। तो इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा करके मिलाते जाएंगे, एक साथ मत मिलाइएगा। तो इससे बिल्कुल परफेक्ट पता लग जाता है कि हमें कितना मिलाना है। तो इस तरह से चेक करते जाइए, मिला मिलाते जाइए और चेक करते जाइए। ये देखिए इस तरह से जब हम बाइंड करें तो इसका लड्डू बन जाने चाहिए। तो यहाँ पे ये देखिए काफ़ी अच्छे से बाइंड हो गया है। तो मैं इसमें पाँच टेबलस्पून घी डाल चुकी हूँ। ये देखिए कितना अच्छे से बाइंड हो गया। अब इसके आप लड्डू बना लीजिए। मैंने तो लड्डू बनाए हैं, आप कोई और शेप देना चाहें तो वो भी दे सकते हैं। तो लड्डू बनाना आसान होता है। इस तरह से मैं दबा दबा के इसके लड्डू बना लूँगी। ये देखिए अब मैंने यहाँ पे बादाम रखे हैं दो टुकड़ों में काटे हुए, तो मैं इस पर इस तरह से बादाम भी लगा दूँगी और इस तरह से जब इसको मैं लड्डू बनाऊँगी तो ये चिपक जाएगा। तो इससे लड्डू देखने में बहुत सुंदर लगेंगे। तो जब आप लड्डू बनाएं तो इस तरह से बादाम का टुकड़ा हाथ में रख लें और साथ में दबाते जाएं, तो इससे बहुत ही आसानी से चिपक जाता है। अगर आप ऊपर से लगाएंगे तो नहीं चिपकेगा। तो अच्छे से मैं इसे प्रेस कर दूंगी ताकि बादाम का टुकड़ा निकले नहीं। ये देखिए बन गया ना लड्डू, कितना सुंदर लग रहा है। तो इस तरीके से मैं सारे लड्डू तैयार कर लूँगी।
तो यहाँ पे ये जो सारे लड्डू हैं वो तैयार हो गए हैं, ये देखिए। इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं और इसे मैं अभी थोड़ा सा और सजाने वाली हूँ क्योंकि ये भी मुझे थोड़े से खाली खाली लग रहे हैं, सिंपल लग रहे हैं, तो इसे मैं थोड़ा सा और डेकोरेट करूँगी। ये आपके ऊपर है, आप इसे कैसे सजाना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है चांदी का वर्क, जो कि आपको किसी भी परचून की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। ये आपको तीस चालीस रुपये का मिलता है एक पैकेट। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा मैं ये चांदी का वर्क लगा दूंगी और ये बहुत जल्दी हाथ में चिपक जाता है, इसलिए आपको पेपर से ही लगाना है। ये थोड़ा थोड़ा सा मैंने लगा दिया और थोड़ा सा मैं इस पर पिस्ता लगा दूंगी इस तरह से। तो इसे आप देखेंगे कितने सुंदर लगेंगे और बिल्कुल मार्केट जैसे लगते हैं देखने में। किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसे कैसे बनाया है। बिल्कुल बेसन के लड्डू वाला आपको टेस्ट आने वाला है इसके अंदर और बहुत ही सुंदर लगती है कि मतलब इतने कम खर्चे में कोई यकीन ही नहीं मानेगा कि बिना गैस जलाए आपने इतनी सुंदर मिठाई तैयार कर दी। देखिए कितनी सुंदर लग रही है, लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी। तो इस बार रक्षाबंधन पे इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे लिख के बताएं कि आपको ये कैसी लगी। ये देखिए, वाह, बहुत ही सुंदर लग रही है। मतलब कोई यकीन ही नहीं मानेगा कि इसे आपने दस मिनट में तैयार कर लिया, वो भी बिना किसी सूजी बेसन के, और देखने में बिल्कुल बेसन के लड्डू लग रहे हैं। ये देखिए, तो इसे मैं तोड़ के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, लग रहे हैं ना बिल्कुल बेसन के लड्डू अंदर से। तो वाकई टेस्ट में भी बेसन के लड्डू की तरह है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।